हालात बदलेंगे, बुरा हाल ना करना, दुनिया गोल है गोलमाल ना करना, आज़ादी सबकी पसंद है, आज़ादी सबकी पसंद है, बस इसका गलत इस्तेमाल ना करना। अपनी लिखी इन्हीं पंक्तियों से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ कहीं भी होंगे स्वस्थ और खुशहाल होंगे। माँ शब्द सुनते ही मन में प्यार, ममता और दया जैसे भाव अपने आप ही उमड़ आते हैं, क्योंकि माँ बनना अपने आप में ही एक सौभाग्य की बात होती है। लेकिन हर एक माँ को अपने बच्चों से कभी भी कुछ ऐसी वैसी बातें नहीं करनी चाहिए जिससे कि उनका सौभाग्य दुर्भाग्य में बदल जाए। तो आखिर वो कौन सी बातें हैं जो एक माँ को अपने बच्चों से कभी भी नहीं कहनी चाहिए? तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पॉइंट नंबर वन है कि मैंने अक्सर माँ को ये कहते सुना है कि हमारी तो किस्मत ही ख़राब है जो हमारे घर इस तरह की संतान पैदा हुई। देखिए, ये बात अपने बच्चों से कभी भी नहीं कहनी चाहिए, क्योंकि आपके मुंह से निकले हुए शब्द सच साबित हो ही जाते हैं। अपने बच्चों को कभी भी बदकिस्मत या खुद को बदकिस्मत कभी भी बताने की गलती मत कीजिएगा। पॉइंट नंबर टू, अक्सर छोटे बच्चों की माँ को मैंने ये कहते सुना है कि जैसे ही बच्चे स्कूल से आते हैं, कुछ शैतानी करते हैं या वैसे भी घर में अगर कुछ शरारत करते हैं तो यही कहती हैं कि स्कूल से आ जाते हैं, हमारा दिमाग ख़राब कर देते हैं, पूरे घर में अव्यवस्था फैला देते हैं, सामानों को इधर उधर फेंक देते हैं, हमारी तो शांति ही भंग हो जाती है, इससे अच्छा होता कि ये स्कूल में ही रह जाते। तो देखिए, आपको इस तरह के शब्द कभी भी अपने छोटे बच्चों से नहीं कहने चाहिए। देखिए, जब बच्चे आपके मुंह से इस तरह की बातें सुनते हैं तो आपके बच्चे आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। उन्हें ऐसा लगता है कि हमारे माता-पिता को हम बिल्कुल भी पसंद नहीं हैं और आपके और आपके बच्चों के बीच में कभी भी कोई इमोशनल बॉन्ड डेवलप हो ही नहीं पाता। देखिए, एक बात याद रखिएगा कि आपके घर बच्चों ने जन्म लेकर आपको माता-पिता बनाया है, आपके परिवार को पूरा किया है, इसलिए बच्चों के साथ इस तरह का व्यवहार करके, बच्चों का अपमान करके आप ईश्वर का साक्षात अपमान कर रहे हैं। इसलिए मैं आपसे यही कहूँगी कि ईश्वर की जो कृपा आपको मिली है उसको नज़रअंदाज मत कीजिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि अपने बच्चों की फिजिक को लेकर कभी भी कोई ऐसा वैसा कमेंट मत पास कीजिए। अक्सर mothers की आदत होती है कि बच्चे को आवाज़ लगाई, उसने नहीं सुना तो कहेंगी क्या बहरा हो गया है, अगर उन्होंने किसी चीज़ को ढूंढने के लिए कहा और बच्चा नहीं देख पाया तो कहेंगी अंधा है क्या, तुझे दिखाई नहीं देता। अगर बच्चा चुपचाप बैठा है तो कहेंगी क्यों गूंगा है, तेरे मुंह में जबान बिल्कुल नहीं है क्या। देखिए, इस तरह की भाषा एक माँ को शोभा नहीं देती है, क्योंकि आपको नहीं पता कि जिनके बच्चे ऐसे हैं जो सुन नहीं पाते या बोल नहीं पाते, सोचिए उन माओ के हृदय से कि वो उन्हें कैसा लगता होगा। आपका तो स्वस्थ बच्चा है, आप इस तरह के उलाहने देकर ईश्वर का अपमान बिल्कुल मत कीजिए। एक बात हमेशा याद रखिएगा कि जब आप अपने बच्चों से इस तरह से बातचीत करते हैं तो ये बच्चे बड़े होकर धीरे-धीरे अपने माता-पिता का सम्मान करना बिल्कुल बंद कर देते हैं। और फिर जब आप बूढ़े हो जाते हैं तो आप कहते हैं कि हमारे बच्चों ने हमारा कभी सम्मान ही नहीं किया। तो मैं आपसे यही कहूँगी, क्योंकि आपने ही उन्हें ये सब बातें करना सिखाया है। अगर आप उनसे सही से बातें करती तो शायद आज आपके बच्चे भी आपसे उतने ही अच्छे ढंग से बात करते। इसके अलावा बहुत सी माओ को भी मैंने अपनी बेटियों से बहुत गलत ढंग से बातचीत करते देखा है। अगर उनकी बेटी देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत नहीं है या बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है तो कहेंगी पता नहीं तुम ना पढ़ने में हो ना देखने में हो, पता नहीं कैसे इनकी शादी होगी। और ये बात एक बार नहीं, वो दिन रात कहती रहती हैं। और ऐसे में क्या होता है कि आपकी बेटियां आपकी नज़रों में अच्छा बनने के लिए कुछ ना कुछ गलत रास्ता अपना ही लेती हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि हमें भी अपने आप को साबित करना है। इन शॉर्ट मैं यही कहूँगी कि आपका गलत व्यवहार ही आपके बच्चों को गलत कदम उठाने पर मजबूर करता है, क्योंकि कोई भी बच्चा गलत होता ही नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट है कि बहुत सी mothers दिन भर की बच्चों की शैतानियाँ, दिन भर जो उनके बच्चों ने उन्हें परेशान किया है, वो शाम होते होते जब उनके हस्बैंड घर लौटते हैं तो सबसे पहला काम उनका यही होता है कि वो अपने बच्चों की शिकायतें अपने पति से लगाना शुरू कर देती हैं कि देखो आज इसने मुझे इतना परेशान किया, बिल्कुल कहना नहीं मानता है, बिल्कुल पढ़ता नहीं है। तो ऐसे में क्या होता है, पति आओ देखे ना ताओ देखे, बस आके बच्चों को पीटना शुरू कर देता है। तो देखिए, जो माँ इस तरह से अपने बच्चों की शिकायतें अपने पति से लगाती है तो वो कभी भी एक अच्छी माँ नहीं होती है। देखिए, एक बात अच्छी तरह से समझ लीजिए। देखिए, अगर आप बच्चों के साथ दिन भर रहने के बाद भी बच्चों के स्वभाव को, उनके तरीके को नहीं समझ पाई, उन्हें नहीं सुधार पाई प्यार से, तो समझ लेना कि आप बच्चों को ना तो सुधार पाई हैं और ना कभी सुधार सकती हैं। ना आप अच्छी माँ हैं और ना ही कभी अच्छी माँ बन पाएंगी। देखिए, एक बात अच्छी तरह समझ लीजिए कि एक अच्छी माँ जो है बहुत ही कोमल हृदय होती है। वो कभी नहीं चाहती है कि उसके सामने उसके बच्चों को कोई मारे पीटे, इवन उसके फादर भी। इसीलिए एक अच्छी माँ प्यार से, अपनी समझदारी से अपने बच्चों को हैंडल कर लेती है, उसे किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके अलावा mothers की आदत होती है कि वो बच्चों से हर समय फ्रस्ट्रेटेड ही रहती हैं, फिर चाहे घर में रहने वाली हों या फिर वर्किंग mothers हों। जो घर में रहती हैं वो अपने घर के काम और अपने आसपास के रिश्तों में इतनी उलझी रहती हैं कि सारी फ्रस्ट्रेशन बच्चों पर निकलती है। और जो बाहर काम करती हैं, जब वो शाम को लौटती हैं तो भी वो इतनी ही फ्रस्ट्रेटेड लौटती हैं। जैसे ही आप फ्री होकर घर आती हैं तो बच्चे भी आपके पास अपनी दिन भर की शिकायतें, दिन भर की प्रॉब्लम्स लेकर आपके पास आ जाते हैं कि आज मम्मी ऐसा हुआ, आज वैसा हुआ। लेकिन चूँकि आप इतनी फ्रस्ट्रेटेड रहती हैं, आपको बच्चों की वो छोटी-छोटी बातें बहुत बुरी लगती हैं और कहती हैं फालतू में दिन भर थके आए हैं, अब ये आ गए अपनी डिमांड्स लेकर। तो देखिए, बच्चों को नहीं पता कि आप थके आए हैं या आप परेशान होकर आई हैं। आप जिस कंडीशन में भी आए हैं, बच्चा तो यही जानता है कि आप माँ हैं और आपके सामने वो अपना जो भी प्रॉब्लम रखेगा आप उसको हंड्रेड परसेंट दूर करेंगी। यहाँ पर मैं सभी मदर से एक बात कहना चाहूँगी। देखिए, आप या तो घर में काम करती हैं या फिर घर से बाहर जाकर काम करती हैं। आप काम सिर्फ इसलिए करती हैं कि आपकी ज़िंदगी आसान हो सके, और अगर आप अपने बच्चों के साथ में बुरा व्यवहार करती हैं तो आप हर रोज़ अपना रिश्ता अपने बच्चों के साथ धीरे-धीरे ख़राब कर रही हैं और धीरे-धीरे आपके बच्चे आपसे हर तरह की उम्मीद करना छोड़ देते हैं। देखिए, यहाँ पर एक छोटी सी बात अच्छी तरह से समझ लीजिए कि अगर आप अपने बच्चों के साथ बुरा व्यवहार करते हैं तो आपके बच्चों का आपके साथ कोई भी इमोशनल बॉन्ड डेवलप नहीं हो पाता और आपके बच्चे आपके साथ उस समय तक हैं जब तक आप उनकी ज़रूरतें पूरी कर रहे हैं। जिस दिन से आपके बच्चे अपनी ज़रूरतें पूरी करने लायक बन गए, उस दिन से उन्हें आपकी कोई भी ज़रूरत नहीं रहेगी, क्योंकि अब वो अपनी ज़रूरत की हर चीज़ कमा सकते हैं और पा सकते हैं, और उन्हें जो चीज़ चाहिए थी आपसे, यानी कि प्यार, वो आपसे मिला नहीं, इसलिए अब उन्हें आपकी कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो आपने उन्हें दिया नहीं वो आपको वापस नहीं मिल सकता, इसलिए वो बड़ी आसानी से आपको अपनी ज़िंदगी से अलग कर देते हैं। और यही एक वजह है कि जब वृद्धाश्रम में बहुत सारे पेरेंट्स को मैंने ये कहते सुना है कि सारी ज़िंदगी हमने अपने बच्चों के लिए कमाया, इतनी मेहनत की, और आज हमारे बच्चे हमें पलट कर देखते भी नहीं हैं। कारण सिर्फ आपकी गलत परवरिश। चलते चलते आपसे बस इतना ही कहूँगी कि आप एक माँ हैं तो एक अच्छी माँ ज़रूर बनिएगा।
ये प्रकृति का नियम है कि जो आप देंगी वही आपको वापस मिलेगा। प्यार देंगी तो बच्चे आपको प्यार देंगे, सम्मान देंगी तो सम्मान ज़रूर देंगे। और अगर आपने बच्चों के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाया है तो आपके बच्चे एक दोस्त बनकर आपके जीवन में हमेशा खुशियाँ बिखेरते रहेंगे। अब फैसला आपके ऊपर है कि आप अपने जीवन की कल्पना कैसी करते हैं। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।